So guys what a volatile expiry it was. अगर देखोगे यहाँ पर आप कि आज पूरे दिन मार्केट एक रेंज बाउंड ही रहा, पूरी की पूरी एक्सपायरी की बैंड बज गई, इसी चैनल को मार्केट ने फॉलो किया। तो कल ये चैनल जो मार्केट ने बनाया था, मार्केट इसी को फॉलो करता रहा, इसी के अंदर आज दिन भर मूवमेंट शो की। और आज का दिन ऑप्शन बायर के लिए बकवास रहा। जिन्होंने स्कैल्पिंग plan की होगी उनके भी थोड़े पैसे बने होंगे, वरना वो भी नहीं बने होंगे, because इतनी टाइट रेंज में मार्केट मूव किया और इतनी हाईली वोलेटाइल थी मार्केट आज कि इसमें बहुत दिक्कत हो रही थी बायर्स, और जो ऑप्शन सेलर होंगे उनके अच्छे पैसे बने होंगे। तो चलिए आज ये सिनेरियो अगर बन ही गई है तो आपको एक नई चीज़ सिखाता हूँ मार्केट में, और जो चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ इससे आप ये पता कर सकते हो मार्केट आज दिन भर वोलेटाइल रहेगा या फिर कुछ मोमेंटम शो भी करेगा कि नहीं करेगा। तो आइए देखते हैं। तो सबसे पहले आपको देखना है कि फर्स्ट 15 मिनट की कैंडल की आपको वेट करनी है। अगर ये कैंडल फर्स्ट 15 मिनट कैंडल अगर ये वोलेटाइल कैंडल होती है, मतलब हाई रिजेक्शन कैंडल, चाहे ऐसी कैंडल हो या फिर ये कोई ये कैंडल भी हो सकती है, तो ये अगर इस तरह की कैंडल बनती है, चाहे ये बुलिश हो या बियरिश, होनी चाहिए कैसी, एक वोलेटाइल कैंडल होनी चाहिए, या फिर वीक बुलिश या फिर वीक बियरिश कैंडल होनी चाहिए। जिस कैंडल की बॉडी या तो विक साइज से कम हो या फिर विक साइज जितनी है उतनी उनकी बॉडी साइज होनी चाहिए, हाफ हाफ। तो ये हो गई हमारी वोलेटाइल कैंडल। तो फर्स्ट 15 मिनट वोलेटाइल कैंडल बनने के बाद हम लोग वेट करेंगे डे हाई का ब्रेकआउट होने का या फिर डे लो का ब्रेकडाउन होने का। अगर मार्केट में डे हाई के ब्रेकआउट के बाद बायर्स ट्रैप हो रहे हैं और नीचे आकर डे लो का ब्रेकडाउन हो रहा है और सेलर ट्रैप हो रहे हैं, तो समझ जाना उस दिन मार्केट पूरी दिन वोलेटाइल रहने वाली है, मोस्ट ऑफ द केसेस में। मैं हर केसेस की बात नहीं कर रहा है, most of the time volatile market रहती है। तो इसके पीछे का Logic मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा, तो मेक श्योर आप वीडियो में बने रहना। तो चलिए इसके लिए पहले चलते हैं 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर, वहाँ आपको इजीली समझ में आ जाएगा। यहाँ पर देखोगे आप इस जगह पर ये है हमारी 1 2 3 फर्स्ट 15 मिनट की कैंडल बनी, ठीक है। वहाँ पिन बार थी, यहाँ पर देखोगे कि यहाँ पर एक इवनिंग स्टार टाइप पैटर्न बना हुआ है। उसके बाद देखोगे कि यहाँ पर डे हाई का ब्रेकआउट हुआ और यहाँ पर क्या हुआ, बायर्स ट्रैप हो गया, एक रिजेक्शन मिली हम लोग नीचे की तरफ, ठीक है। अगेन मार्केट इसे ट्राई करने गया डे हाई का ब्रेकआउट पे, अगेन बायर ट्रैप हो गए, बट देखोगे कि मोमेंटम नहीं आई है मार्केट में, बायर्स ट्रैप हुए हैं बट नीचे की तरफ मोमेंटम नहीं आई है, प्राइस इसी रेंज में रह गया। अगेन प्राइस ट्राई किया है, देखो यहाँ पर फिर से बायर्स यहाँ पर ट्रैप हो गए। और देखोगे यहाँ पर जैसे ही मार्केट ने डे लो का ब्रेकडाउन दिया, because देखोगे ये तीन कैंडल मिलकर 15 मिनट कैंडल फॉर्म की है, तो इस कैंडल का लो होगा वो 15 मिनट कैंडल का भी लो होगा। देखो यहाँ पर लो का ब्रेकडाउन हुआ, मतलब फर्स्ट 15 मिनट कैंडल का लो का ब्रेकडाउन हुआ और यहाँ पर सेलर ट्रैप हो गए। यहाँ ऊपर में बायर्स ट्रैप हो रहे हैं और नीचे में सेलर्स ट्रैप हो रहे हैं। अब देखो हर बार सेलर ट्रैप हुए हैं और यहाँ पर हर बार बायर्स ट्रैप हुए हैं। अगर मैं और इधर ले जाऊं देखोगे आप इस जगह पर कि हर बार सेलर्स ट्रैप हुए हैं और हर बार बायर्स ट्रैप हुए हैं। यहाँ पर तीन बार बायर्स ट्रैप हुए हैं, यहाँ पर one time, second time, third time, fourth time seller trap हुए हैं। बट देखोगे ये जो प्राइस है ये सब तो बाद में प्राइस बनेगी, हमें तो पहले ही पता चलेगी नहीं कि ये वॉलेटाइल होने वाली है कि नहीं, तो हमें पहले कैसे पता करना है, यहाँ पर ध्यान दोगे तो देखो यहाँ पर पहली बार यहाँ पर बायर्स ट्रैप हुए हैं, फिर अगेन बायर्स ट्रैप हुए हैं, बट डाउन साइड मोमेंटम नहीं आई, क्योंकि जब भी कोई ट्रैप होता है तो नीचे की तरफ या अप साइड मोमेंटम आती है, अपोजिट साइड में मोमेंटम आती है। तो हम लोग वेट किए कहाँ का, डे लो का ब्रेकडाउन होने का, बट मोमेंटम नहीं आई। और उसके बाद जब मार्केट ने फर्स्ट 15 मिनट कैंडल का ब्रेकडाउन किया, अगले पल हो गए यहाँ पर सेलर ट्रैप। और जब यहाँ बायर्स ट्रैप हो रहे हैं, नीचे में सेलर्स भी ट्रैप हो रहे हैं, तो समझ जाना उस दिन मैक्सिमम टाइम मार्केट वोलेटाइल होने की चांसेस होती है। अब सुनो Logic, because ये सिनेरियो हम भी देख रहे हैं और ये सिनेरियो बिग प्लेयर्स भी देख रहे हैं। तो जैसे ही यहाँ पर दिखा कि बायर्स ट्रैप और यहाँ पर दिखा सेलर्स ट्रैप, ये चीज़ देखने के बाद तुरंत मार्केट में स्ट्रैडल्स और स्ट्रैंगल्स के पोजीशन बनने शुरू हो गए होंगे। और ये चीज़ मार्केट में volatility क्रिएट करती है, because जिनके स्ट्रैडल स्ट्रैंगल पोजीशन बने हैं वो नहीं चाहता है कि प्राइस एक रेंज से बाहर जाए, रेंज के अंदर रहेगा तो ही पैसा बनेगा, रेंज के बाहर जाएगा तो पैसा नहीं बनेगा। जहां ब्रेकआउट हुआ तो स्ट्रैडल स्ट्रैंगल पोजीशन के सारे के सारे के लॉस होने शुरू हो जाएंगे। So this is the culprit, जो कहते हैं ना, this is the culprit and retailers are the victims. तो आप पूछोगे सर ये तो आपने बता दिया, बट इससे बचा कैसे जाए, हम लोग ट्रैप होने से कैसे बचे इस सिनेरियो में? तो मैं पहले दो तीन सिनेरियो आपको समझाता हूँ उसके बाद। तो अगर मार्केट समवट बहुत ज़्यादा गैप अप ओपन हो गया या फिर बहुत ज़्यादा गैप डाउन ओपन हो गया, मेरे लिए बहुत बड़ा गैप अप क्या होता है, साढ़े तीन सौ पॉइंट से ऊपर, और गैप डाउन भी सेम साढ़े तीन सौ पॉइंट से नीचे अगर गैप डाउन ओपन हो जाता है एक ट्रेंडिंग मूव के बाद, चाहे अप डाउन आ रहा है ट्रेंडिंग मूव, और जहां पे गैप डाउन ओपन हो रहा है वहां पर कोई मेजर सपोर्ट या फिर जहां पे गैप अप ओपन हो रहा है वहां पे कोई मेजर रेजिस्टेंस नहीं होनी चाहिए, ये आप नोटिस कर लेना। तो उस दिन क्या होता है, उस दिन हाई चांसेस रहते हैं कि मार्केट वोलेटाइल रहे, ठीक है। दूसरी सिनेरियो क्या होती है, समवॉट मार्केट एक ट्रेंडिंग मूव में था, अगले दिन गैप डाउन ओपन हो गया, बट पिछले दिन का डे हाई का ब्रेकआउट नहीं कर पाया और इसी कैंडल में रह गया। जैसे ये सिनेरियो बनी है, फर्स्ट 15 मिनट की कैंडल पर ट्रैप हो रहा है बायर्स ब्रेकआउट पर, और यहाँ पर ब्रेकडाउन पर ट्रैप हो रहे हैं सेलर्स। तो समझ जाना उस दिन मार्केट वोलेटाइल रहेगी। और देखो इंट्राडे ट्रेडर के लिए ये मैंने डेली कैंडल बनाई, अगर मार्केट इस कैंडल के बीच में ओपन होता है, चाहे अपसाइड मान लो कि ये बुलिश कैंडल है या फिर बियरिश कैंडल है, कुछ भी हो सकती है। अगर बुलिश कैंडल है तो अगर गैप डाउन इतने बीच में हो रहा है तो फिर मार्केट उस दिन वोलेटाइल रहेगी।
अगर बियरिश कैंडल है तो उस दिन भी मार्केट अगर गैप अप ओपन हो रहा है तो समझो कि यहाँ पर मार्केट वोलेटाइल रहने की चांसेस है। बिकॉज क्या होगा कि तब मार्केट इसी के रेंज में बीच में इनसाइड कैंडल बनाने की कोशिश करेगा, और जब भी इनसाइड कैंडल मार्केट में बनती है तो उस समय volatility रहती है कि जब भी एक ट्रेंडिंग मूव के बाद मार्केट एक हॉल्ट लेता है तो ये छोटी सी कैंडल इनसाइड कैंडल बनाती है मार्केट। तो इस कैंडल रेंज अगर ये डेली टाइम फ्रेम पे बन जाए या फिर यहाँ बना दे मार्केट बीच में ओपन होकर, तो ये तो candle range daily time frame के लिए तो हमारे लिए तो volatility तो क्रिएट करेगी। और ये सब रीज़न होते हैं मार्केट में वोलेटाइल होने की। तो ये सब सिनेरियो आपको ध्यान रखना है मार्केट में जब भी आप ट्रेड करते हो तो। तभी तो मैं बिगनर ट्रेडर को सजेस्ट करता हूँ कि try to trade on 15 minute time frame first. पहले 15 मिनट टाइम फ्रेम पर ट्रेड करना सीखो, उसके बाद गो फॉर द 5 मिनट्स, क्योंकि 5 मिनट बहुत एग्रेसिव ट्रेडिंग हो जाती है। तो अभी अगर आप बिगनर ट्रेडर हो तो एग्रेसिवली ट्रेड बिल्कुल भी मत करो, बिकॉज देखोगे इस ब्रेकआउट पर 5 मिनट की कैंडल पर जो एंट्री प्लान की होगी उनके देखो क्या हाल हुई होगी। सीधा प्राइस यहाँ से यहाँ आ गया, ऊपर से एक्सपायरी कितनी तेजी से प्रीमियम टिके हुए होंगे। अगर 15 मिनट कैंडल की वेट करते तो चांसेस थे कि आज ट्रेड नहीं करते। हमने भी आज स्ट्रैडल ही बनाया है, इस सिनेरियो को देखते ही हमने स्ट्रैडल बनाना शुरू कर दिया। तो अगर आपको ये नई चीज़ समझ में आई है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना यार, इससे हमें मोटिवेशन मिलती है ताकि हम आपके लिए नई नई चीज़ें और लेके आएँ, क्योंकि मार्केट एक समुंदर की तरह है, अभी भी बहुत कुछ मार्केट में अनएक्सप्लोर्ड है। बस उसके लिए हमें क्या करना है, एक गहरा गोता लगाना है मार्केट में। बिकॉज समुद्र में जैसे हम लोग गहरा गोता लगाते हैं तो नई नई चीज़ हमें मिलती हैं, नई नई मछली की स्पीसीज मिलती हैं, समुद्र के अंदर डूबे सिटीज़ मिल जाते हैं। सेम मार्केट वैसा ही है, बहुत कुछ सीखने को है। सिर्फ ये नहीं कि बुलिश एनगल्फिंग पे बाय कर लो, पिन बार बना तो बाय कर लो, और भी बहुत कुछ है मार्केट में और बहुत कुछ अभी भी अनएक्सप्लोर्ड है। हमारी टीम तो इस पर रिसर्च करते ही करती है, आप खुद भी रिसर्च कर सकते हो। मार्केट में बहुत कुछ है। श्योर ये चीज़ पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक यार ज़रूर कर देना और शेयर कर देना इस वीडियो को अपने रिलेटिव्स, फ्रेंड्स एंड फैमिलीज में, ताकि वो लोग भी अगर ट्रेड करते हैं तो उन्हें भी कुछ हेल्प मिल जाए आपके हाथों। सो एनीवेज तो चलते हैं अब अपने प्लानिंग सेक्शन पर। ये रहे लेवल्स आपके सामने। तो मार्केट अगर कल फ्लैट ओपन हो जाता है समवॉट यहाँ यहाँ पर, मतलब इसी रेंज के अंदर ओपन हो जाता है फ्लैट, और इसी कंटिन्यू अगर करता है इस लेवल को, इसी चैनल को अगर कंटिन्यू करता है तो चांसेस है कि ये स्विंग से एक मोमेंटम आने की चांसेस है। ये हो सकता है कि मार्केट फर्स्ट हाफ में कंसोलिडेट करके नीचे आए, इसी स्विंग के आसपास से फिर अपसाइड मोमेंटम शो करे, और या फिर मार्केट इसी लेवल पे फ्लैट ओपन होकर अगर वापस से इस लेवल का चैनल का ब्रेकआउट करता है अपसाइड में, तो फिर हम लोग यहाँ पर रिटेस्ट के बाद प्लानिंग कर सकते हैं एक बेहतरीन मोमेंटम के लिए। और या फिर इस लेवल का ब्रेकडाउन कर देता है मार्केट। अगर देखोगे कि ये जो स्विंग लेवल है, इस लेवल का अगर मार्केट ब्रेकडाउन कर देता है तो फिर हमें नीचे की तरफ फिर मोमेंटम मिल सकती है। हमारा टारगेट जो होगा वो कंसेक्यूटिव स्विंग्स होंगे नीचे की तरफ। लेकिन जो मोस्ट प्रोबेबिलिटी ट्रेड जो बन रही है वो बन रही है हमारी अपसाइड के लिए, बिकॉज ये जो पैटर्न है एक बेहतरीन पैटर्न है, इसे मैं पर्सनली फॉलो करता हूँ। तो अगर मार्केट इस लेवल का ब्रेकआउट कर देता है, ये जो देख रहे हो ना ये लेवल जो बनी हुई है ग्रीन लेवल जो है, इसके हाई के ऊपर क्लोजिंग मिल जाती है 15 मिनट कैंडल की, तो रिटेस्ट के बाद प्लान कर लो एक अच्छी मोमेंटम के लिए। हो सकता है कि इतनी बड़ी मोमेंटम कल ही मिल जाए एक दिन में, या फिर हो सकता है इसकी हाफ मोमेंटम मिले, फिर उसके बाद हाफ मोमेंटम अगले दिन मंडे को मिले, चांसेस हो सकती है। अगर मार्केट समवॉट इस कैंडल के ऊपर ओपन हो जाता है तो फिर हम लोग वेट करेंगे पुल बैक का, और उसके बाद डे हाई का अगर ब्रेकआउट हो जाता है तो फिर हम लोग अपसाइड के लिए प्लान करेंगे। यहाँ पुल बैक पे हम लोग प्लान नहीं करेंगे, बिकॉज चांसेस है कि यहाँ पर पुल बैक देकर थोड़ी सी ऊपर जाके प्राइस नीचे हो जाए, सेलर्स को बायर्स को ट्रैप कर दे। तो जब तक डे हाई का ब्रेकआउट नहीं हो जाता, कंफर्मेशन नहीं मिल जाता कि मार्केट अपसाइड जाएगा, तब तक हम लोग एंट्री प्लान नहीं करेंगे, कंफर्मेशन के साथ ही अपसाइड के लिए जाएंगे। और अगर मार्केट समझ के चलिए कि अप डाउन ओपन हो जाता है और इस लेवल को फिर से रिजेक्शन ले रहा है, तो फिर चांसेस है कि मार्केट इसी रेंज में वोलेटाइल रहेगा। तो यहाँ पर भी कल देखना, अगर फर्स्ट 15 मिनट कैंडल पर बायर्स ट्रैप हो रहे हैं या फिर सेलर्स ट्रैप हो रहे हैं दोनों साइड से, तो समझ जाना कि फिर से प्राइस वोलेटाइल रहेगा। और अगर समवॉट 12 बजे के बाद इसी लेवल पर आकर मार्केट इसका ब्रेकआउट कर देता है तो फिर हम लोग प्लान कर सकते हैं अपसाइड के लिए मोमेंटम। अदरवाइज फिर यहाँ से भी रिजेक्शन लेगा तो समझ जाइएगा फिर वोलेटाइल रहने की चांसेस हाई है। तो फिर मंडे ही मोमेंटम आने की चांसेस हो सकती है, बिकॉज ये जो पैटर्न है ये पैटर्न मोमेंटम देती है यार। सो वीडियो को एंड कर रहा हूँ। That's all for a day, have a good day. Make sure video पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर देना यार, और शेयर ज़रूर कर देना, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जय हिंद, थैंक यू.